गुलाम नबी आजाद को कांग्रेस ने संगठन व सरकार में अनेकों बार कई पदों से नवाजा। दो बार लोकसभा सांसद बनाया, जम्मू कश्मीर का मुख्यमंत्री भी बनाया। चुनाव की हार जीत से बचाकर पाँच बार आरएस सांसद बनाया, उसके बाद उन्होंने कांग्रेस पार्टी छोड़ दी। मुझे इस बात का बड़ा दुख है। आपने लिखा कि भारत जोड़ो अभियान न चलाकर कांग्रेस जोड़ो अभियान चलाना चाहिए, वो भी उस वक्त जब आप स्वयं कांग्रेस पार्टी तोड़कर निकल गए। राहुल गांधी पर लगाए आपके आरोप निराधार हैं। आपने जो इस्तीफा दिया है और जो पत्र लिखा है उसकी मैं घोर निंदा करता हूँ। दिग्विजय सिंह।
नमस्कार। गुलाम नबी आज़ाद साहब और मैं, हम दोनों एक उम्र के और एक समय राजनीति में आए। 1977 के विधानसभा चुनाव में वे नहीं चुन पाए और उनकी जमानत जब्त हुई। कश्मीर से लड़े थे। मैं 77 में विधानसभा लड़ा था और चुनाव जीत कर आया। उसके बाद वे देश के अखिल भारतीय युवक कांग्रेस कमेटी में महामंत्री रहे, अध्यक्ष रहे। मैं मध्य प्रदेश युवक कांग्रेस में महामंत्री रहा। हमारे उनके बड़े अच्छे संबंध रहे, आज भी हैं। लेकिन मुझे इस बात का दुख है कि जिस पार्टी ने उन्हें सब कुछ दिया, जम्मू कश्मीर में अगर नहीं जीत पाते थे तो उनको महाराष्ट्र से जिताया, दो दो बार लोकसभा का सदस्य बनाया, पाँच बार यानी कि तीस साल तक राज्यसभा में रखा, मुख्यमंत्री बनाया, मंत्री बनाया। वो आज बात कर रहे हैं कि बड़ी उनको आहत हुई थी उस समय जब 2013 में राहुल गांधी जी ने पत्रकारों के सामने एक ऑर्डिनेंस फाड़ दिया। आपको आपत्ति थी तो उसके बाद 2014 में आपने राज्यसभा में विपक्ष के नेता का पद क्यों स्वीकार किया? मंत्रिमंडल से इस्तीफा क्यों नहीं दिया? ये सब बहानेबाजी बंद करिए गुलाम नबी जी। सीधी सी एक बात है कि आप, हो सकता है कि उन लोगों के साथ आपके संबंध जुट गए हैं जिन्होंने कश्मीर की धारा 370 समाप्त की। हो सकता है कुछ आपके उनके साथ मधुर संबंध हो गए होंगे। एक बात मैं ज़रूर आपसे कहूँगा, आपने लिखा है कि आज कांग्रेस जोड़ो की आवश्यकता है और उसी पत्र में आप कह रहे हैं कि हम लोग भारत जोड़ो की आवश्यकता नहीं है। कांग्रेस जोड़ने के बजाय आप कांग्रेस तोड़ने में आज जो आपने कदम उठाया है, मैं इसकी घोर निंदा करता हूं। और उस समय भी जब सोनिया गांधी जी ने, जिन्होंने, जिनके परिवार ने आपको सब कुछ दिया, आज मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए विदेश गई हुई हैं, तब आप ये कदम उठा रहे हैं। मुझे कतई आपसे ये उम्मीद नहीं थी।
कांग्रेस पार्टी ने आपको सब कुछ दिया है। इस संकट काल में दृढ़ता से खड़े होकर आपको कांग्रेस के साथ देना चाहिए। आपने जो इस्तीफा दिया है और जो आपने जो पत्र लिखा है उसकी मैं घोर निंदा करता हूँ और मुझे उम्मीद है कि पूरे देश के कांग्रेसजन आज मेरी बात से सहमत होते हुए आपके इस कदम की घोर निंदा करेंगे और डटकर भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होकर इस देश के जो व्यवस्था, सामाजिक और आर्थिक व्यवस्था बिगड़ रही है, जिस प्रकार से समाज को तोड़ा जा रहा है, अल्पसंख्यक समुदाय के साथ जातियां की जा रही हैं, दलित और आदिवासियों के खिलाफ जातियां की जा रही हैं, अत्याचार किया जा रहा है, उस समय आप कांग्रेस का साथ छोड़ रहे हैं। मुझे आपसे उम्मीद नहीं थी। मुझे बड़ा दुख है, बड़ी ग्लानि है गुलाम नबी जी, आप मेरे भाई समान रहे हैं, आपसे उम्मीद नहीं थी, मुझे बड़ा दुख है।